नमस्कार, Do It Yourself, Inspiration में आपका एक नए वीडियो के साथ स्वागत है और आज मैं आपके लिए एक प्रयोग करने वाली हूँ मैं आज आपके लिए कुलफी करने वाली हूँ और ये देखिए मैंने ये आकार लाए है अलग-अलग कुलफी के लिए मैं जब बाहर गई थी कुछ खरीदने के लिए तो मुझे आकार दिखे तो मुझे लगा चलिए करके देखते है और कुलफी इसमें करके देखते है अलग-अलग आकार है तो मैंने स्मूधीस भी इसमें पीले और लाल जैसे कि आप देख रहे हैं खरीदे तो इस लाल में स्ट्राबरी, सेब, केला, अंगूर, रासबेरी, अनार है और पीले में सेब, आम, केला ऐसे अलग-अलग जैसे कि आप देख रहे हैं कि रंगीन मिश रहे हैं तो पहले में ये निकाल लेती हूँ और इसमें स्मूथी डाल देती हूँ ये इनकी जो पकड़ने के लिए जो छड़िया है वो निकाल के मैं उसमें स्मूथी डाल रही हूँ और फिर उपर से भी थोड़ी डाल देंगे ये देखिए ये मैंने तयार कर लिया है साली स्मूथी मैं इसमें डाल दी है मैंने जो पहला जो है उपर का जो है वो मैंने मिक्स स्मूथी का बनाया है तो देखते है इसको फ्रिज में रख के कि ये कैसा होता है मुझे तो लग रहा है कि ये कुलफी बहुत अच्छी बने बाहर निकाल दिया है और देखते हैं कि इसको हम कैसे निकाल पाए मैंने इसलिए ये प्लेट यहापे लेकर रखी है और थोड़ा सा मैं दबा रही हूं ताकि ये कुलफिया जो मेरी ठंडी हो गई है वो इसमें से बाहर निकले और देखिए ये दबा कर पहली तो निकल गई और ये निकल रही है अभी दूसरी ये रहे और तीसरी थोड़ी से यहापे दिक्कत हो रही है पर कोई बात नहीं है देखिए ये भी निकल गई जी हाँ मुझे ये आकार तो बहुत ही पसंद आये है और यहापे जहापे है हम इसको थोड़ा सा मुझे लगता है कि थोड़े सी कुलफी भापे भी आ गई है तो मैंने ये देखिए ये पेपर लेके मैं थोड़ा सा इसको पोच रही हूँ अच्छी तरीके से और जल्दी से कोई बात नहीं मुझे लगता यहापे बहुत गर्मी है इसलिए ये पि थोड़ा चांदनी जैसा इसका आकार है तो बहुत ही अच्छा है आप किसी को अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं ये बहुत ही अच्छा सब्प्राइज होगा उनके लिए ये और काफी आकर शक है दिखने में भी तो आप कौनसा भी मिश्रन इसमें डाल कर इस आकार क में इसके करके आप खुलफी बना सकते हैं मुझे बताएं आपको ये वीडियो और ये तरकी प्रकी लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद और अलविदा